गैज ये क्रोन आफ थ्रोन का पौधा है ये लगवग 5-6 सालों से मेरे पास है 2-3 साल हो गई इसे रिपोर्ट किये हुए इसलिए इसने मूफ उला लिया है और फ्लॉरिंग नहीं कर रहा है आज की इस वीडियो में मैं आप सबको इस प्लांट के बारे में पूरी जानकारी दूँगा साथी साथ इसे रिपोर्ट भी करूँगा गैज ये भी मेरे दोस्तों की तरह धीट परजाती का होता है मतलब काफी हाड़ी होता है इस प्लांट की सबसे खास बात मुझे ये लगता है कि जब भी ये फ्लॉरिंग करता है तो इसके फ्लॉर्स बाकी फ्लॉर्स की तरह दो-तीन दिन या हफ्ते दिन में मुर्जा कर नहीं गिरते आप सुनकर शॉक्ड हो जाएंगे कि इसके फ्लॉर्स दो-दो-तीन-तीन महिने तक खीले रहते हैं गाइस ये गमला जो आप देख रहे हैं इन्हें मैंने ही अपने इन्ही दोनों टैलेंटिट रहतों से बना कर तयार किया है इस बात में कोई शेक नहीं कि मैं इस इलाके का सबसे होट एंड टैलेंटिट बंदा हूँ पर मैंने जब ये गमला बनाया था तब मैं काफी छोटा था अंदर से इसकी सिमिन्ट से लिपाये की थी और ना ही इसमें ड्रेनेज होल बनाया था जिसके बिना ये गमला आधा अधूरा रह गया था आज 5-6 सालों बाद मैं इस गमले को पूरा करने जा रहा हूँ गमले में ड्रेनेज होल का होना उतना ही इंपोर्टेंट है जितना सर में दिमाग का होना वो बात अलग है कि मेरे कुछ फ्रेंड्स बिना दिमाग का सर लिए घुमते हैं वे कहते हैं कि उन्हें बहुत हलका हलका फील होता है ड्रेनेज होल बनाने के बाद अब बारी है गमले की सिमिन्ट से लिपाई करने की पर उससे पहले मैं गमले के रुखरेपन को ठीक कर लेता हूँ जो कंस्रक्शन वालों ने गमले पर सिमिन्ट और बालू के छीटे पड़ा कर किया है गैस गमले को अंदर से सिमिन्ट से लिप देना बहुत कारगार होता है इसके दो-तीन फायदे हैं पहले ये कि गमला मजबूत हो जाता है दूसरा ये कि जब हम इसमें वाटरिंग करते हैं तो गमले का भीतरी हिस्सा चिकना होने की वायसे पानी जल से जल मिटी को भिंगाते वे गमले से बाहर चला आता है तीसरा फायदा ये भी होता है कि जब हम पौधे को रिपॉर्ट करने के लिए गमले से बाहर निकालते हैं तो गमले का अंदुरूनी हिस्सा चिकना होने की वायसे पौधे बहुत असानी से गमले से बाहर चले आते हैं वरना आप लोगों ने देखा होगा कि प्लांट्स को रिपॉर्ट करने के लिए गमले से बाहर निकालते वक्त कई बार गमला तूट जाता है क्योंकि मैंने ये गमला कई साल पहले बनाया था तो उस वक्त मुझे इन फाइदों का बिल्कुल भी इल्म नहीं था वाह गजब क्या उर्दू बोला मैंने कसम सी इतना टैलेंटेट कैसे मैं ही क्यों हूँ इतना टैलेंटेट चमस से खाना पड़ता है मुझे अब आप बोलें कि अगर ऐसा ही है तो गलफ्स का इस्तेमाल क्यों नहीं करते गाइज मैंने गलफ्स भी इस्तेमाल किया है पर उससे इतना परफेक्ट लिपाई नहीं कर पाता हूँ गाड़नी का भूत ऐसा सवार होता है कि मैं अपने हाथों का बिना परवाक के वे सिमिंट सिमिंट करने लगता हूँ तो चलिए गमले की लिपाई तो हो गई इसे थोड़ा सूखने दिया क्योंकि मुझे हर काम परफेक्ट करने की आदत है इसलिए मैं इस प्लांड को वापस इस गमले में लगाने से पहले इस गमले को कैटरीना के जितना होट बनाऊंगा और उसके लिए मुझे इसे पेंट करना होगा मैं अपने सारे गमले इसी चौगी पर रखकर पेंट करता हूँ इसलिए रेड कपड़ा नहीं पहन सकता अगर गलती से रेड पहन लेता हूँ तो बिल्कुल छपरी दिखता हूँ पर कपड़े को छोड़कर जब भी मुझे कोई डोमेस्टिक चीज़ खरीदने का मौका मिलता है तो मैं रेड कलर प्रीफर करता हूँ हाला कि एक दो कलर छोड़कर अब मुझे सारे कलर सी अच्छे लगते हैं कपड़ों की मामले में मेरा मानना ये है कि लाइफ में हर इंसान को एटलिस्ट एक एक बार तो हर कलर ट्राय जरूर करना चाहिए मेरे कई विवर्स ने कई बार ये कमेंट किया है कि आप गमलो का कलर चेंज कर दें ये अच्छा नहीं लगता है तो भाईयों और बहनों पता नहीं दूर से वीडियो में आपको गमली का कलर कैसा दिखता है पर पास से आकर देखें आपको मेरी गमलों से प्यार नहीं हो गया तो कहिएगा गाइज अगर मैं आपसे कहूँ कि एक साथ फुट की चुलयल लोरी गा कर छोटे बच्चो का शिकार करती थी तो आप क्या कहेंगे शायद आपको यकीन नहीं होगा पर ये भोपाल की एक सची घटना है जिस पे मैंने एक साथ मिनट का वीडियो बना कर अपने दूसरे कहानी वाले चैनल पे अपलोड किया है एक मंत्रा नाम की साथ फुट की चुलयल भोपाल के चीत रिकुटिर कॉलनी से छे बच्चो को गाइब कर चुकी थी वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग है लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्चन में मैंने दे दिया है जिने देखना है वो जाकर देख सकते हैं ये पेंट वाला वीडियो जो आप अभी स्क्रीन पर देख रहे हैं ये लगबग दो महने पुराना है लेकिन अब स्क्रीन पर जो वीडियो दिख रहा है ये कल का है, मतलब कि दो महने लग गए मुझे अधूरे काम को पूरा करने में वज़ा है मेरी जिन्दगी में वक्त का कम होना अरे नहीं यार, मैं मरने वाला नहीं हूँ मेरा मतलब है कि इतना बीजी रहता हूँ कि गाडनिंग के लिए बहुत कम वक्त निकाल पाता हूँ अगर वीडियो आज शूट किया है तो फिर मैं भी ये नहीं जानता कि वीडियो आप तक पोश्चने में कितना वक्त लग जाएगा वैसे गैस मुझे आप लोगों से एक बात पुछना था सवाल यह है कि अगर सरसो कसाग दो दिन पुराना हो जाए तो क्या हम उसे परसो कसाग कह सकते हैं केमेंट में जरूर बताईएगा गैस पता है पहले मैं शादियों में नहीं जाया करता था फिर मैंने टीवी पे एक सीन देखा कि दुला दहेज ना मिलने पर साधी से मना कर देता है और लड़की कवाब भीड में कह राता कि कोई लड़का है जो मेरी इज़त रख ले मेरी बेटी से शादी कर ले बस जिस दिन से मैंने ये सीन देखा मैं भी इसी उमीद में साधियों में जाने लगा हूँ कि कभी मुझे भी ऐसा मौका मिल जाएगा कोई मुझे भी हाथ जोड़के रिक्वेस्ट करेगा कि बेटा तू ही मेरी बेटी से शादी करके मेरी इज़त बचा सकता है शादी की शादी भी हो जाएगी और फिरी में महान बनने का मौका भी मिल जाएगा तो गैस चलिए गमला तो पेंट हो गया डोंट बी शॉक्ड एक दिन सुखने के बाद अब बारी है क्रोन अफ्ट्रोन को इस गमले में लगाने की पर प्राब्लम ये हो गई कि जो सोल मिक्चर मैंने बना कर रखा था बारीस के बच्चे ने उसका शत्यानास कर दिया पता नहीं नेचर को मुझसे क्या दुस्मनी है ये जमीन आस्मान आकाश पताल सब मिलकर मेरा काम खराब करते हैं गमले के डिरेनिज होल को सूती बोरे से कवर कर रहा हूँ फिर गमले के सबसे नीचे थोड़ा सा किचन वेश बिकाउस गमले में ज्यादा जगा नहीं है उसके बाद ये किचन वेश से बनाया गया कमपोस्ट है जब प्लांट की जड़ें प्लांटर के बॉटम में जाएंगी तो उनकी मुलकात इससे होगी और वो मुझे और मेरे भीवी बच्चों को धेड़ेड़ सारा अशिरवात देंगे क्योंकि मेरा सोल मिस्टर तरह लवस्था मैं है इसलिए में कैमरा आफ करके अपने थर्ड फ्लोर पर चला गया और वहाँ से ये मिट्टी और कमपोस्ट लेकर आया हूँ अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेता हूँ मेरे ख्याल से मिट्टी की परसेंटेज थोड़ी कम है पर मेरे पास सूखी मिट्टी है ही नहीं तो मुझे इसी में प्लांट लगाना होगा मिट्टी मिक्स करते वक्त एक कम जरूर करें अगर मिट्टी या कमपोस्ट का कोई भी सा धेले जैसा हाड हो तो उसे अपने हाथों से चूर लें आपके प्लांट की ग्रोथ सिर्फ और सिर्फ आपके स्वल मिक्स्चर पर ही डिपेंट करती है तो चलिए अब इस प्लांट को गमले में सेट करने की तैयारी करते हैं सबसे पहले मैं इसके रूट से तीन साल पुरानी मिट्टी निकालने वाला हूँ लेकिन उससे पहले इसके उपर एक ऐसी चीज है जो मिटी में जाकर मिटी को खराब कर देगी वो है सिमिन्ट और रेत के टुकडे पता नहीं कंस्रक्शन वालों ने कैसे नाच नच कर काम किया है मेरे घर पर कि मेरे हर एक गमले में अपनी निशानी छोड़ कर गए है इस प्लांट को शायद दो-तीन साल पहरे लगाया था मैंने तब से इसकी मिटी नहीं बदली गई हाला कि उस टेम मैंने इसका मिटी बहुत अच्छा बनाया था मुझे अच्छे से याद है दो-तीन बार कंटिनुस ने बिना खात के भरबर के फ्लावर्स दिया था गाइस बीजी होने की वैसे मैं अपने प्लांट से बहुत कम ही फर्टिलाइजर दे पाता हूँ कल बारिश हुई थी तो इसकी मिटी गीली हो गई वरना मिटी और अच्छे से निकल जाती इसके रूट्स ज़्यादा हाड नहीं होते हैं इसलिए मैं इसे नोच-नोच कर निकाल रहा हूँ गाइस आई एक्स्ट्रीमली नीड़ अ कटर क्योंकि मैं एक छोटे सहर साइट से बिलॉंग करता हूँ इसलिए मुझे लोकल मार्केट में कटर मिल नहीं रहा है अब मुझे आउनलेन ही मंगाना पड़ेगा आज ही ओर्डर कर देता हूँ तो चलिए मिटी तो निकल गई अब इसे गमले में ट्रांस्प्लांट करते हैं मैंने पहले भी बताया और फिर से का रहा हूँ पौधों को हमेशा गमलों के बीचो बीच प्लेस करें बहुत बर लेफ्ट या राइट हो जाने पर प्लांट की खुबसूरती घट जाती है इस प्लांट में काटे ही काटे होते हैं थोड़ा मुश्किल होता है इसे ट्रांस्प्लांट करना अगर आपके पास भी कोई काटे वाला प्लांट है तो उसे गार्डेन के एकदम खोपचे वाले एरिया में रखें अभी इस गमले को और मिटी के ज़रुरत है इसलिए मैं एक दूसरे गमले से मिटी मागने जा रहा हूँ उस प्लांट से मेरा ये समझाता हुआ है कि जैसे ही मेरे पास मिटी आएगी मैं उसकी मिटी उसे लोटा दूँगा वो गमला बड़ा चालाक निकला उसने एक सर्थ पर मुझे ये मिटी दिया है कि मिटी लोटाने वक्त उसे थोड़ा सा कंपोस्ट भी चाहिए मैंने उसकी सारी सर्थे मान ली क्योंकि वक्त पर गदे को भी फादर कहना पड़ता है गाइस मिटी अगर गिली होना तो मेरा मूड एकदम आफ हो जाता है कुछ भी करने का मन ही नहीं करता मैं मजबूरी में कर रहा हूँ तो चलिए आधे से ज्यादा काम तो हो गया बाकी का काम दूसरी जगा पर जाकर करते हैं क्योंकि ये जगा गंदा हो गया है अब मैं इस पर वाटर शावरिंग करूंगा जिसे प्लांट और गमले पर लगी धूल मिटी साफ हो जाएगी प्लांट को रिपॉर्ट करने पर पानी से धो देना अच्छा रहता है इतना पानी दे की गमले में डाली गई सारी मिटी अच्छे से बैट जाए जड़ों के आसपास की मिटी को अपने हाथों से दबा दे वैसे तो ज़्यादतर प्लांट को रिपॉर्ट करने के बाद शेड में ही रखना चाहिए पर ये प्लांट को ज़्यादा ही हाड़ी होता है इसलिए मैं इसे धूप में ही रख दूँगा इस प्लांट का और सुरज भाय सब का चक्कर चलता है ये दोनों एक दूसरे की कंपनी में बहुत खुश रहते हैं आज से लगबग 13-14 साल पहले मैंने इस प्लांट को फर्स्ट एम धारकन में देखा था उस वक्त मैं गार्डनिंग नहीं करता था पर प्लांट की तरफ अट्रेक्ट जरूर हो जाता था मैं अपनी मामी की साथ उनके जॉब की ट्रेनिंग या मीटिंग में गया था वहाँ पर मिलेटरी कैंप था वही मैंने पहली बर क्रोन आफ थ्रॉन को देखा था और मुझे पहली नजर में इससे प्यार हो गया था बिल्कुल जूड कहा मुझे इससे प्यार नहीं हुआ था मेरा प्यार तो कोचिया है टर्टर लॉयन है चलिए रिपोर्टिंग तो हो गया पर अब इस रायतों को समेटना भी जरूरी है ये चार सल पुरानी डेड़ सोयल है इसकी मिर्थी हो चुकी है इसे पुनर जीत करने के लिए इसमें होट होट कमपोस्ट एड़ करना पड़ेगा गार्डेन गंदा किया है तो जारू तो लगाना ही पड़ेगा जारू देकर कचरे को भी उठा ही लेता हूँ मैंने दो दिन पहले धेर सारा कचरा जमा किया था सोचा कल जाकर फेक दूँगा पर बारी से सारा कचरा धूल मिटी भीक कर भारी हो गया है अब मैं उसे सुखने का इंतिजार कर रहा हूँ खुडा उठाने का जुगार देखे मैं बार बार जारू डस्बिन वगएरा गार्डन मिला कर रखता हूँ और बार बार मेरे घरवाले उसे चुरा लेते हैं चोर कहीं के अब मेरे होट टेरिस गार्डिन का थोड़ा सदीदार कर लिजे बारिस चाहे रेनी सीजन की हो या विंटर की बारिस का पानी पत्तों में चमाक ला देता है कल रात बारिश हुई थी इसलिए गार्डिन एक्स्ट्रा होट दिख रहा है विंटर के कई फ्लावरिंग प्लांट भी भरबर के फ्लावर प्रोड्यूस कर रहे हैं गार्डिन एकदम हरा भरा हो गया है अब आप सब कमेंट में मेरी एक हेल्प कीजिए भाई की शादी लास्ट अप्रील में है तो आप सब कमेंट में ये बताई कि समर के फ्लारिंसीड मैं कब लगाऊं कि लास्ट अप्रील तक वो मुझे फ्लार्स देने लगे मिलते हैं नेक्स वीडियो में कमेंट करना ना भूले थैंक यू फूर वाचिंग